नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं GK Affairs यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस चैनल पे आपको प्रीवियस ईयर पेपर का डिस्कशन मिल जाता है, तो आप लोग जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। तो दोस्तों, आज हम जो पेपर डिस्कस करेंगे वो है DFCCIL में एग्जीक्यूटिव सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन का पेपर हुआ था ग्यारह नवंबर दो हज़ार अठारह को शिफ्ट थर्ड में। उसी में General Awareness के जितने भी प्रश्न पूछे गए थे सभी को एक एक करके डिस्कस करेंगे। और आपको pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और आपके पास भी कोई question paper है तो आप gkaffairs25@gmail.com पे भेज सकते हैं। तो देखिए, पेपर जो हम डिस्कस कर रहे हैं ये सातवां पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं DFCCIL का दो हज़ार सोलह और दो हज़ार अठारह का। उसके बाद चौदह पेपर हम डिस्कस करेंगे दो हज़ार इक्कीस का। तो आप लोग जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने है। तो देखिए, एक करंट का क्वेश्चन था, लेकिन अभी आपसे भी क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है। पूछा जा रहा है कि ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, युद्ध अभ्यास, ये किसके बीच में होता है? तो इंडिया और यूएसए के बीच में होता है। तो यूएसए इसका करेक्ट आंसर होगा। दो हज़ार अठारह का एडिशंस उत्तराखंड में हुआ था। तो अल्टरनेटिव ईयर पे होता है, एक साल अगर इंडिया में हो रहा है तो दूसरे साल जो है यूएसए में होता है। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि युद्ध अभ्यास नाम ही है, युद्ध अभ्यास एक मिलिट्री एक्सरसाइज है जो कि इंडिया और यूएसए के बीच में होता है। तो इसको ध्यान रख लीजिएगा। अब देखिए, क्वेश्चन है कि इंडियन एयरफोर्स जो है successfully carried out the first ever mid air refuelling of which of the following combat aircraft. तो देखिए कि जो कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है उसका नाम है तेजस। इसको एल सी ए बोलते हैं। एक्चुअली ये लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है। तो तेजस इन्होंने जो है हवा में ही जो है रिफ्यूलिंग करने की जो है यहाँ पर इसमें हो गया है। इंडियन एयरफोर्स ने ऐसा करके दिखा दिया है। तो बहुत ही बड़ी यहाँ पर अचीवमेंट थी इंडियन एयरफोर्स की। तो इसको ध्यान रखिएगा, तेजस इसका करेक्ट आंसर होगा। तो तेजस क्या है? लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है। इसको भी आप लोगों को ध्यान रखना है। और इसको तेजस को बनाया किसने है? तो एच ए एल ने जो है मैन्युफैक्चरिंग किया है। तो इसको ध्यान रखिएगा, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि यहाँ पर which one of the following is held as the finest specimen of the Indo-British architecture in India and called the Taj of the Raj. Taj of the Raj जो है किसको बोला जाता है, यानी कि राज का ताज किसे बोला जाता है। और भारत में जो है इंडो ब्रिटिश का आर्किटेक्चर का एक बढ़िया नमूना है, तो यह है विक्टोरिया मेमोरियल हॉल कोलकाता। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ए होगा दोस्तों, विक्टोरिया मेमोरियल हॉल जो कि कोलकाता में है। तो रानी विक्टोरिया जब भारत आई थी तो उनके याद में लॉर्ड कर्जन ने जो है इसकी नींव रखी थी बनाने का। और बहुत ही बेहद जो है यहाँ पर खूबसूरत ये पैलेस है, इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा और मौका मिले तो कभी इसको ज़रूर देखिएगा। तो विक्टोरिया टर्मिनस बॉम्बे में है, राष्ट्रपति भवन नई दिल्ली में है। और सेलुलर जेल, ये भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि सेलुलर जेल जो है कहाँ पर है, तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पे है, इसको भी ध्यान रखिएगा, सेलुलर जेल।
उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि device use to test whether any object is carrying a charge or not, यानी कि एक ऐसा उपकरण का नाम बताना है जो कि पता करता है कि किसी वस्तु में चार्ज है या नहीं। तो ऐसा डिवाइस का नाम है इलेक्ट्रोस्कोप। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर डी होगा, इलेक्ट्रोस्कोप इसका सही, यानी कि विद्युत दर्शी इसका सही उत्तर होगा। अब देखिए स्टेथोस्कोप, इसको ज़रूर आपने देखा होगा जो डॉक्टर यूज़ करते हैं, किस लिए? तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ट्रैक और listen the internal sound of the living things, यानी कि जो लिविंग थिंग्स होते हैं उसको जो ट्रैक करते हैं डॉक्टर और लिस सुनते हैं कि उसके अंदर जो है साउंड कैसा है, तो इसको भी ज़रूर ध्यान रख लीजिएगा। और देखिए जो इलेक्ट्रोस्कोप के बारे में मैंने बताया था, ये फर्स्ट इलेक्ट्रिक मेजरमेंट टूल था, first electric measurement tool was the electroscope, तो इसको ज़रूर ध्यान रख लीजिएगा। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which airport will become the first airport of India to provide paperless air travel to the domestic passenger through the biometric technology. तो देखिए करंट का ये न्यूज़ था, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि वैसा जो है एयरपोर्ट का नाम है केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि बंगलुरु में स्थित है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी है, जो कि यहाँ पर डोमेस्टिक पैसेंजर को भी बायोमेट्रिक टेक्नोलॉजी जो प्रोवाइड करती है वो भी पेपरलेस तरीके से, इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए जो एयरपोर्ट का नाम है उससे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पूछा जाएगा कि इंदिरा गांधी एयरपोर्ट किस राज्य या यूटी में है, तो आपको ध्यान रखना है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय जो हवाई अड्डा है वो नई दिल्ली में स्थित है, छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा मुंबई में है, केम्पेगौड़ा बंगलोर में है, सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अहमदाबाद में है। तो इस तरह से जो बहुत सारे एयरपोर्ट है उसका नाम जो है ज़रूर याद रखना है आप लोगों को। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि government of which union territory has launched home delivery of the public service scheme as an attempt को यहाँ पर corruption various public dealing offices, यानी कि कुल मिलाकर बात यहाँ पर बताया गया है कि करप्शन को ख़त्म करने के लिए जो है यहाँ पर दिल्ली सरकार इसका करेक्ट आंसर होगा। तो दिल्ली सरकार यहाँ पर सही उत्तर होगा। और इन्होंने जो है सितंबर 2018 में ऐसा बेहतरीन कदम उठाया और दिल्ली के जो उस समय deputy chief minister Manish Sisodia ने जो है यहाँ पर जानकारी दी कि अब जो है करीब 40 जो है गवर्नमेंट सर्विसेज को होम डिलीवरी जो है प्रोवाइड कराएगा ताकि करप्शन से यहाँ मिटे और डायरेक्ट जो है यहाँ पर जो बेनिफिशरीज है उसको जो है बेनिफिट मिले। तो इसको ध्यान रखिएगा, फ्री होम डिलीवरी जो है सर्विस जो पब्लिक सर्विस को यहाँ पर दिया गया था दिल्ली सरकार के द्वारा। अब देखिए क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसको वी वी आई कर लीजिए। इससे क्वेश्चन जो है बनते हैं इस तरह से कि पूछा गया है कि इंडियाज़ का लार्जेस्ट जो है बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री, यानी कि सबसे बड़ा जो है मठ पूछा गया है भारत का और एक प्रसिद्ध भी है, तो उसका नाम है तवांग मोनेस्ट्री। ये किस राज्य में स्थित है? तो देखिए दोस्तों तवांग जैसे ही यहाँ पर बोला गया है कि तवांग मठ कहाँ पर है, तो तवांग डिस्ट्रिक्ट है अरुणाचल प्रदेश का, तो वहीं पर जो है ये ये बौद्ध मठ जो है स्थित है। तो अरुणाचल प्रदेश इसका सही उत्तर होगा। और ये तवांग जो मठ है ये आपको ध्यान रखना है, ये सेकंड लार्जेस्ट है दुनिया में, दुनिया में सेकंड लार्जेस्ट है, तो इसको ध्यान रखना है। और फर्स्ट की अगर हम बात करते हैं तो पोटाला पैलेस जो कि लहासा तिब्बत में स्थित है। तो पोटाला पैलेस लहासा तिब्बत में जो पहला यहाँ पर लार्जेस्ट है और सेकंड लार्जेस्ट है तवांग मठ जो कि तवांग डिस्ट्रिक्ट अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। अब देखिए क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में लोकसभा की सीटें सबसे अधिक है। देखिए लोकसभा की सीटें जब सबसे अधिक की बात आती है तो यूपी जरूर याद आता है, इसके 80 सीट हैं, लेकिन ऑप्शन में जैसे ही देखेंगे तो यूपी है ही नहीं, तो आप फिर से जो है सोच पे पड़ जाते हैं कि अब कैसे, मैंने तो यूपी याद रखा था। तो दोस्तों इसीलिए कहा जाता है कि लगभग जो है हर एक राज्य का जो है याद रखिए। तो देखिए पश्चिम बंगाल का जो लोकसभा सीट है वो है बयालीस, तो बयालीस है। गुजरात का यहाँ पर आपको ध्यान रखना है छब्बीस है, असम का चौदह है और राजस्थान का पच्चीस है। ध्यान रखिएगा पश्चिम बंगाल का बयालीस, तो इसमें से सबसे अधिक जो है पश्चिम बंगाल का है। तो अपने अपने राज्य का अगर कमेंट सेक्शन में आप लोग बता देंगे कि आपके यहाँ लोकसभा की सीटें कितनी हैं, राज्यसभा की कितनी हैं, विधानसभा की कितने हैं, और अगर विधान परिषद है राज्य में तो उसकी सीटें कितनी हैं। तो कमेंट पढ़ने वालों को एक बार रिवीजन हो जाएगा। तो ऐसा कदम आप लोग उठा सकते हैं, प्रैक्टिस थोड़ा सा कर सकते हैं। उसके बाद देखिए क्वेश्चन है कि भारत में टमाटर का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है। तो देखिए आंध्र प्रदेश इसका सही उत्तर होगा। आंध्र प्रदेश में टमाटर का सबसे बड़ा उत्पादन होता है, दूसरे नंबर पे यहाँ पर कर्नाटक आता है। तो आंध्र प्रदेश इसका सही उत्तर होगा, ध्यान रखिएगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि गांधी इरविन समझौते पर किस वर्ष हस्ताक्षर किए गए थे। तो महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के बीच में यहाँ पर 1931 में जो है यहाँ पर समझौते हुए थे। इसको ध्यान रखना है कि गांधी इरविन पैक्ट साइन किया गया था 1931 में, और किस लिए, तो क्योंकि सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट 1930 में जो चलाई गई थी, और इसकी शुरुआत किसके द्वारा हुई थी, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट महात्मा गांधी के द्वारा, और इसकी शुरुआत जो है मानी जाती है दांडी मार्च से, जो कि 12 मार्च से लेकर 6 अप्रैल 1930 तक चली थी। इसी के साथ जो है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चली और इसी को ख़त्म करने के लिए जो है गांधी इरविन पैक्ट 1931 में लाया गया। तो इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो Gandhi Irwin pact signed in 1931। अब देखिए क्वेश्चन है यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो मौद्रिक पॉलिसी होती है यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी होती है, इसकी जो है क्या-क्या जो है टूल होते हैं, तो यानी कि इंस्ट्रूमेंट होते हैं। तो देखिए इसमें जो आपको ध्यान रखना है बैंक रेट, बैंक रेट होते हैं, रेपो रेट होते हैं, रिवर्स रेपो रेट होते हैं, उसके बाद एसएलआर होते हैं, सीआरआर होते हैं, इस तरह से बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट होते हैं। तो क्या मैंने जीएसटी का नाम लिया? नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा GST, goods and service tax.
वस्तु और सेवा कर, जो कि एक इनडायरेक्ट टैक्स है, यानी कि अप्रत्यक्ष कर है। जीएसटी कैसा टैक्स है? तो अप्रत्यक्ष कर है, इसको भी ध्यान रखना है। और इसको लागू किया गया था एक जुलाई, एक जुलाई 2017 से, 2017 से। और भारतीय संविधान में 101वां नंबर का संविधान संशोधन जो है किया गया था और बिल लाया गया था 122वें नंबर का। तो 122वें नंबर का बिल लाकर 101वां संविधान संशोधन भारतीय संविधान में किया गया और जीएसटी यानी कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स को ऐड किया गया। इसको भी आप लोगों को ध्यान रख लेना है। उसका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय मुख्य भूमि से होकर गुजरता है। तो इस तरह से आप लोग अगर देखते होंगे तो भारत अगर मैंने ऐसा बनाया तो इस तरह से यहाँ से इस तरह से गुजरती है। साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री अगर हम बात करते हैं नॉर्थ, नॉर्थ से एक रेखा गुजरती है जिसको कर्क रेखा बोलते हैं, यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोलते हैं। तो भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। तो क्या आप नाम बता सकते हैं कि भारत के कौन-कौन वो आठ राज्य हैं जिससे कर्क रेखा होकर गुजरती है? कमेंट सेक्शन में आप लोगों को बताना है। तो आठ राज्य से होकर कर्क रेखा गुजरती है। तो देखिए भारतीय मुख्य भूमि से सिर्फ और सिर्फ कर्क रेखा ही गुजरती है। तो करेक्ट आंसर सिर्फ सी होगा, केवल दूसरा ही सही होगा। और कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी है, आपको ध्यान रखना है माही रिवर। तो माही रिवर जो कि राजस्थान में बहती है, ये कर्क रेखा को दो बार जो है काटती है, इसको ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा कि जो यहाँ पर तीनों रेखाएं आप लोगों को देखने को मिल रही है, कर्क रेखा, मकर रेखा। तो देखिए अगर हम इस तरह से ग्लोब बनाते हैं तो बीच से हो, होती हुई गुजरती है इक्वेटर, यानी कि भूमध्य रेखा। साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री साउथ में यहाँ पर आपको मकर रेखा। तो इस तरह से और तीनों रेखाओं एक ही महाद्वीप से होकर गुजरती है, तो वो है अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप से तीनों रेखाएँ गुजरती है, तो इसको भी आप लोगों को ध्यान रखना है। यानी कि वैसा महाद्वीप जिसे तीनों रेखाएं यानी कि कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा गुजरती है, तो है अफ्रीका। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, क्योंकि 12 क्वेश्चन पूछे गए थे, सभी को मैंने एक एक करके डिस्कस कर लिया है। बस अब आप लोगों को काम बचा है, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना। सो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।